Hey guys very very good morning and welcome to my channel Indian mom Kanchan. So guys यहाँ पर बन रहा है रोटी का चूड़ा और रोटी के चूड़े की रेसिपी मैंने पहले भी बहुत बार आपके साथ शेयर की है बट फिर भी और शेयर कर देती हूँ क्योंकि न्यू ज्वाइन होते रहते हैं सब लोग तो फिर रेसिपी मांगते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑयल डाल दिया है, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। यहाँ पर ऑयल डाल दिया है, जीरा राई डाल दी है, उसके उसके बाद मैंने उसमें मूंगफली डाल दी है। मूंगफली को अच्छे से फ्राई करना है मतलब ताकि वो क्रिस्पी बने थोड़ी सी। और उसके बाद उसमें वो डाल देने हैं प्याज डाल देना है। उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देना है। इसको अच्छे से चला लेना है ताकि इसकी कच्ची स्मेल चली जाए। और उसके बाद मैं यहाँ पर टोमेटो काट रही हूँ। उसके बाद आपको टोमेटो भी डाल देना है। पहले आपको प्याज वगैरह और वो जो लहसुन अदरक का पेस्ट है उसे अच्छे से भूनना है ताकि उसका कच्चापन चला जाए, कच्ची स्मेल चली जाए। और फिर उसमें मसाले डालने हैं। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन प्याज होने के बाद उसमें मसाले डालने हैं, जैसे कि बेसिक से मसाले, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला चाहिए तो वो भी। तो बस यहाँ पर मैंने टोमेटो ऐड कर दिया है। टोमेटो को गलने के लिए मैंने डाल दिया है उसमें नमक। और नमक ऐड करने के बाद आ, मैं उसमें डालूँगी ये जो रोटी का चूड़ा है, रात की रोटियाँ बची थी इसे मैंने मिक्सी में पीस लिया था और ये मैंने इसमें डाल दिया है। और नमक ना थोड़ा सा ध्यान से ऐड करना क्योंकि हम लोग जब रोटियाँ बनाते हैं उस टाइम भी हम लोग आटे में थोड़ा सा नमक ऐड करते ही है टेस्ट के लिए, तो इसी वजह से नमक ज़्यादा ना हो जाए, थोड़ा सा नमक ऐड कर देना बस। इसके बाद अच्छे से चला लेना इसे और उसके बाद उसमें थोड़ा सा पानी हल्का सा छिड़क देना इसके ऊपर और बस ढक्कन रख के स्टीम ले लेना। यहाँ पर मैं कप्स वॉश कर रही हूँ। एक्चुअली आंटी के लिए मैं कप नहीं रखती हूँ, बस खुद ही वॉश कर लेती हूँ। ये कप वॉश कर रही हूँ। टूटने फूटने का डर रहता है, फिर उनके ऊपर ब्लेम भी नहीं कर सकते, इसी वजह इसी वजह से मैं जो भी कांच की चीज़ें हैं वो खुद ही वॉश करती हूँ। आपने देखा होगा कि ज़्यादातर मेरे घर में तो कांच की ही चीज़ें हैं, तो वो सब कुछ वॉश करके फिर जाके आंटी के पास बर्तन देती हूँ। और बस यहाँ पर वही क्लीन करना चल रहा है, जैसे कि अभी ट्रे है, ट्रे को भी क्लीन कर लूँगी और अच्छे से उसकी जगह पे रख दूँगी। और फिर जब रोटी का चूड़ा बन जाएगा तब हम लोग breakfast करेंगे। तो यहाँ पर बन गया है रोटी का चूड़ा और ऊपर से चाहो तो धनिया पत्ता ऐड कर सकते हो, थोड़ी थोड़ी सी हल्की सी दो चार दाने चीनी के भी ऐड कर सकते हो। और बस यहाँ पर मैं बना रही हूँ चाय आंटी के लिए और मेरे लिए। और यहाँ पर प्लेट में नाश्ता भी ले लिया है और अभी हम लोग नाश्ता करेंगे, थोड़ी देर के बाद आंटी को भी देंगे, आंटी का काम ख़त्म हो जाने के बाद। और बस यहाँ पर रेडी है हमारा तीनों के लिए नाश्ता गर्मा गर्म। और अद्विक का चौकोज़ भी रेडी है। यहाँ पर अद्विक को चौकोज़ और दूध दे रही हूँ, पहले वो चौकोज़ और दूध खा ले और उसके बाद फिर उसको चाहे तो वो रोटी का चूड़ा भी हमारे साथ खा सकता है। और यहाँ पर बन रही है मेरी चाय गाइस। चलिए आ जाइए चाय पीने, मैं भी पी लेती हूँ अभी क्योंकि breakfast का टाइम निकल जाएगा फिर बाद में और फिर अपने कामों में लग जाती हूँ तो फिर breakfast के ऊपर ध्यान नहीं रहता है।
देखो फिर से बारिश स्टार्ट हो गई, बहुत अच्छा वेदर हो गया है।
यहाँ पर ये आ गया है तो इनके लिए सैंडविच बना लिया है और ये रहा इनका सैंडविच जो बहुत ही यम्मी वाला है। एक्चुअली इनके लिए पहले सैंडविच बना दिया और इनको दे दिया, उसके बाद अभी ये दोबारा से रखा है और ये भी बन गया है अभी। और देखो कितना ज़्यादा अच्छा और कितना ज़्यादा क्रिस्पी लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी सैंडविच बनता है इसमें। और इस सैंडविच मेकर की वजह से अभी दो तीन दिन हो गए सैंडविच ही बन रहा है ज़्यादातर, मतलब बीच में अगर याद आ गई तो सैंडविच बन गए, पर ब्राउन ब्रेड के बना रही हूँ। तो यहाँ पर देखो ये सैंडविच रेडी है, अभी इन्हें दे देती हूँ सैंडविच, दोनों बाप बेटे खा लेंगे।
अभी तक खाया ही नहीं क्या?
अभी के साथ बात कर रहा है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, खाओ। हम लोगों ने तो कल खा लिया। कल आ, ये रात को ड्यूटी से लेट आए ना, तो इस वजह से इन्होंने खाया नहीं था, डायरेक्ट खाना खाया।
मम्मा मम्मा
तो कैसा लग रहा है?
एकदम
मम्मा तो जब मेरे पास बंदूक नहीं होती है अलग वाली तो फिर मैं एक किलो लेता हूँ उसको टेढ़ा कर देता हूँ और मजाक मजाक में सबको खा देता हूँ।
हाँ? हम्म हम्म।
बाकी खाना नया नया सुन लेते
हाँ, अच्छा।
मुझे लगता है ये बंदूक ही है
हम्म हम्म।
हम लोग
सपने में।
ना, हम लोगों ने खा लिया।
बहुत अच्छा बना।
पर मैंने पर मैंने नहीं खाया।
Thank you.
आप लोग?
हाँ, आपने वो दूध पिया ना।
चलो यहाँ पर दोनों बाप बेटों का खाना चल रहा है सैंडविच, और अभी थोड़ी देर के बाद इनको ड्यूटी भी जाना है तो वो ड्यूटी चले जाएंगे और फिर मैं अपने कामों में लग जाऊंगी। और एक चीज़ आपको दिखाना ही भूल गई, यहाँ पर तो यार जान का खतरा ही हो गया है, ना तो गाड़ी अंदर आ रही है ना तो आ, गाड़ी बाहर जा रही है। मैं तो गाड़ी बाहर भी नहीं लेके जा रही हूँ अपनी, मतलब जा ही नहीं पा रही हूँ। इसकी वजह से यहाँ पर ये मुरुम ला के रख दिया है, ये अभी रास्ता बनेगा, मतलब बिल्डर बनाएंगे ये रास्ता। और यहाँ पर निकाल के दिखाती हूँ, यहाँ पर तो डेली अभी जान का खतरा लग रहा है। आंटी वगैरह आ रही है ना घर पे, तो वो भी टेंशन में ही रहती है, उनको भी जान का खतरा रहता है उनके। और ये, ये पूरा गड्ढा बना के रख दिया है, वो वाला उधर के साइड का कंस्ट्रक्शन चल रहा है ना, तो वहाँ वो बिल्डर यहाँ पर नाली बना रहा है, तो क्योंकि उनका जो पानी है ड्रेनेज वगैरह वो पूरा निकालेंगे इसमें और फिर यहाँ पर वो पाइप वगैरह डालेंगे। और मेरा गार्डन आपको दिखाती हूँ, बहुत दिन हो गए गार्डन नहीं दिखाया। तो यहाँ पर बाहर निकलती हूँ ना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अभी गार्डन पूरा क्लीन हो गया है ना, बाहर निकलती हूँ और पौधों की तरफ देखती हूँ ना, बहुत ही ज़्यादा दिल को सुकून मिलता है, क्लीन दिखता है पूरा। पहले जब काम चल रहा था तो बिल्कुल भी इनका हो नहीं पा रहा था, तो इसी वजह से अभी कर दिया इन्होंने, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और मुझे तो आता ही नहीं है, मैं मेरा इतना ध्यान देना नहीं होता है और मुझे आता भी नहीं है। तो यहाँ पर चलिए अभी पूजा कर लेती हूँ, नहा धो के रेडी हो गई हूँ यहाँ पे। बस यहाँ पे पूजा कर लो और उसके बाद मिलती हूँ आपसे आराम से।
गाइस नहा धो के रेडी हो गई हूँ और अब जाके किचन में आई हूँ। एक्चुअली आज खाना नहीं बनाना है, सब लोगों ने खा लिया है और उसके बाद भूख बिल्कुल भी नहीं है, तो इसी वजह से आज का काम तो मेरा ख़त्म, मतलब बच गया है आज का काम। तो सुबह वो खा लिया था हमने, क्या बोलते हैं, रोटी का चूड़ा, और उसके बाद फिर सैंडविच भी बनाए थे, वो भी खा लिए। तो अभी भूख बिल्कुल भी नहीं है, किसी को भी भूख नहीं है, सबको पूछा मैंने। अभी ये तो गए हैं ड्यूटी और उधर से आने का इनका टाइम नहीं है फिक्स, तो इसी वजह से इनके लिए भी खाना नहीं बनाना है। जब ये बोलेंगे तब बना दूंगी। अभी पता नहीं वो कब आएंगे, उन्होंने भी कॉल करके बता दिया है कि खाना मत बनाना, तो इसी वजह से मेरा तो टेंशन ये ख़त्म हो गया है खाना बनाने का। और हाँ, सबसे ज़्यादा टेंशन अपना वही होता है यार, एक हाउस वाइफ का, खाने में क्या बनाए, खाने में क्या बनाए, तो <laughs> ये टेंशन सभी का होता होगा, सारी हाउस वाइफ का यही टेंशन है। रात से ही टेंशन हमारा स्टार्ट हो जाता है, सुबह खाने में क्या बनाए, फिर सुबह से स्टार्ट हो जाता है शाम को खाने में क्या बनाए। रोटी और दाल चावल तो ये हमेशा का ही है, बट सब्जी में क्या बनाए, सब्जी में क्या बनाए, वही हमारा रात से टेंशन स्टार्ट हो जाता है। तो कोई बात नहीं, आज का टेंशन ख़त्म, अभी दूसरा कुछ करती हूँ।
यहाँ पर देखने आई हूँ कि कहाँ तक बना है, क्या काम चल रहा है, देख रही हूँ यहाँ से। अभी बाहर तो निकल नहीं पा रही हूँ तो इसी वजह से यहाँ से ही देखती हूँ यार। इतनी ज़्यादा धूप आ रही है अभी, सुबह ही बारिश हो रही थी, अभी इतनी ज़्यादा धूप आ रही है कि क्या बताऊँ आपको, मेरे तो पूरे हाथ पैर जल रहे थे।
यार ये देखो क्या कर दिया इन्होंने, पूरा पानी निकल गया नीचे। और देखो ये जो फ्रीज़र है ना पूरा भर गया था बर्फ़ से। और क्योंकि यहाँ पर डोर नहीं है, आपको मैंने बताया था कि डोर यहाँ का टूट गया है, इन्होंने बर्फ़ निकालने के चक्कर में तोड़ दिया था। और अभी देखो ये बर्फ़ निकालने के चक्कर में ही ऑफ कर दिया है और पूरा नीचे पानी आ रहा है। जब तक ये बर्फ़ पूरा नहीं निकलता तो ये पानी निकलता जाएगा, निकलता जाएगा नीचे। और मेरा ये काम बढ़ गया। अब अब इसे पूरा क्लीन करती हूँ और फिर देखती हूँ।
चलिए गाइस सारे काम तो हो चुके हैं, अभी इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करने का टाइम आ गया है। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। आई होप आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। और आप चाहो तो मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल का लिंक और इंस्टा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लेना। तो चलिए फिर bye bye, take care and love you all, bye guys, ध्यान रखना अपना।